एक सिंपल सा चैप्टर जिसका नाम है cost of capital. Cost of capital. Sir ये कितने नंबर का आता है? आता था, अभी का पैटर्न मुझको नहीं मालूम। पाँच से दस नंबर का। आ, अगर हमें पैसों की ज़रूरत है तो पैसों का अरेंजमेंट कंपनी को है ना, कहाँ कहाँ से किया? इक्विटी, डेट और एक क्या हो सकता है, प्रेफरेंस शेयर्स। डेट वाले को कुछ देना पड़ेगा हर साल, इंटरेस्ट, और इक्विटी वाले को
अगर प्रॉफिट
प्रॉफिट होगा तो, और प्रेफरेंस वाले को, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को भी कुछ देना पड़ता है, डिविडेंड, अगर प्रॉफिट होगा, हाँ डिपेंड करता है, प्रॉफिट होगा चाहे नहीं होगा तो डिविडेंड हमको देना ही पड़ेगा, ऐसा बोल रहे हो आप।
फर्स्ट प्रेफरेंस
भाई भाई मेरा मेरा पहले क्वेश्चन, डेट वाले को चाहे प्रॉफिट हो चाहे ना हो इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इक्विटी शेयर होल्डर को
एसिड
बचेगा तो देंगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को
प्रॉफिट हुआ है तो पहले प्रेफरेंस को दोगे।
अगर प्रॉफिट नहीं हुआ है तो, अगर क्यूमुलेटिव हुआ तो अगले साल मिला कर दे देंगे, यहाँ तक ठीक है।
क्यूमुलेटिव तो अगले
प्रेफरेंस शेयर होल्डर को भी डिविडेंड दिया जाता है, इक्विटी वालों को भी डिविडेंड दिया जाता है, तो दोनों में अंतर क्या है?
पहले
मतलब प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पहले दोगे और इक्विटी वालों को बाद में दोगे।
बचेगा तो देंगे।
और इक्विटी का सबसे इंपॉर्टेंट है फिक्स, वो यार मैं किसका फिक्स रहता है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ठीक है। बहुत ज्यादा ठंडा खाना। अब दो चीजें हैं, ऐसा बोलो ना मैं सेट कर दूँगा, ठीक। अब दो चीजें हैं, एक होता है रिडीमेबल और एक होता है इररिडीमेबल। रिडीमेबल डिबेंचर का मतलब
मैं जिसको करना
जिनको मैं आपसे पैसे उठा रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ सुनो मैं आपको हर साल ब्याज दूँगा और उसके साथ हर साल इंटरेस्ट ब्याज तो दूँगा और दस साल में पैसे वापस कर दूँगा। दूसरा क्या, प्लीज मुझे पैसे दो, मैं हर साल इंटरेस्ट दूँगा, पैसे कभी वापस नहीं करूँगा, सिर्फ इंटरेस्ट देते जाऊँगा देते जाऊँगा देते जाऊँगा। वो कौन सा वाला रिडीमे इररिडीमेबल। क्या इररिडीमेबल डिबेंचर्स होते हैं?
नहीं।
लेकिन यहाँ एप्लीकेबल नहीं है।
इंडिया में नहीं।
इंडिया में नहीं है। तो क्या हम इंडिया के लिए पढ़ रहे हैं? नहीं। फाइनेंस नहीं, आप टैक्स पढ़ लो, आप लॉ पढ़ लीजिए, आपको जो पढ़ना पढ़ो। फाइनेंस इंडिया में नहीं, ये फाइनेंस जो पढ़े हर जगह एक जैसा चलता है। तो यहाँ नहीं हो सकते, क्या यहाँ से बाहर से हो सकते? हो सकते, पढ़ना तो पड़ेगा। ठीक है सर, इस चैप्टर में हमको पढ़ना क्या है बेसिकली ये बताओ। ये क्या है? कंपनी बना लो, बना लो कंपनी, चलो चल जाएगा, अभी कुछ पता है नहीं बच्चे। ठीक, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड दस परसेंट के हिसाब से उठाया, fifty five thousand fourteen percent के हिसाब से उठाया। टोटल कितना हो गया अरेंजमेंट? एक लाख, और एक लाख रुपए यहाँ लगा के बारह परसेंट कमाने वाले। तो अभी क्वेश्चन बस इतना था कि इस पर हमें टोटल दोनों बैंक को मिलाकर कितना देना है, कितना देना निकला था? बारह हजार दो सौ। बारह हजार दो सौ कितने पे देना है? एक लाख पे। तो हमने परसेंटेज निकाला और परसेंटेज आ गया ट्वेल्व पॉइंट टू परसेंट। इसी को हम बोल रहे हैं weighted average cost of capital, और हमें ये निकालना सीखना है। ठीक है, तो अल्टीमेट टारगेट है ये निकालना सीखना, लेकिन इससे पहले हमें ये तो निकालना सीखना पड़ेगा ना, टेन परसेंट, फोर्टीन परसेंट। सर ये तो दिया रहता है, नहीं दिया रहता, ये भी निकालना सीखना। मतलब सबसे पहले हमें स्पेसिफिक Cost of Capital निकालना सीखना। ठीक है, तो अब पहले लिख ले क्या क्या पढ़ने वाले इसमें। तो इसके अंदर सबसे पहले हमें जो पढ़ना है वो पढ़ना है cost of debt. Cost of debt, debt का मतलब लोन वगैरह, डिबेंचर वगैरह, और वैसे इसको प्यार से हम केडी बोलते हैं, केडी। सर हमारा कुछ और मोल-, बोलने का मन है, नहीं बोल सकते, कॉस्ट ऑफ डेट केडी ही बोलोगे। तो एक तो डेट से पैसा हो जाएगा, और क्या बोला था? Preference share, cost of preference share, और इसको प्यार से केपी बोलते, केपी। और पैसा किससे ले सकते हैं? इक्विटी से, कॉस्ट ऑफ इक्विटी। सुनो, मैं जानता हूँ पहले पढ़ा होगा तो प्लीज भूल वाह, तो फिर कैसे बता सकते?
नहीं पढ़े नहीं।
अच्छा, अंदाजा लगा दिया के ही। <laughs> मतलब सर आप यार अजीब सी बात बोल रहे हो, कंपनी बिल्कुल कंगाल है, मतलब पैसे लग रहे हैं तो पैसा कहीं ना कहीं से उधार लोगे, खुद के पास भी तो हो सकता है। रिटर्न अर्निंग उसका, उसका कोई कॉस्ट है क्या? पता इतना देर से क्यों बोले, <laughs> नहीं तक समझ आया। अभी सवाल है, सुनो सुनो सुनो। अगर यार मैं कहता हूँ एक लाख मैं अपना पैसा लगा रहा हूँ खुद का, किसी को नहीं देना, मेरे पास जमा था वही लगा रहा हूँ, और बारह परसेंट की कमाई हो रही, क्या करना चाहिए? हाँ, दस परसेंट में, एक परसेंट में, मतलब आपको ऐसा लगा पैसा घर में रखा हुआ तिजोरी में, नहीं, वो जो पैसा है वो कहाँ रखा है? बैंक से कुछ तो मिलता होगा। तो सोचो ना यार उधर कितना मिल रहा है, आप कैसे बोल सकते हो कि सर वो फ्री का पैसा है, मतलब उसका कोई, उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो है, वो भी तो देखना पड़ेगा आपको। It means हमको और एक चीज सीखना पड़ेगा, कॉस्ट ऑफ रिटर्न अर्निंग, इसको प्यार से बोलते यार ई भी बोल सकती हो, ठीक। और जब पढ़ लेंगे ये सब, ये, ये तो हम तैयार हो चुके होंगे, फिर थोड़ा सा पैसा इनसे, इनसे, इनसे और इन सबको, तो फिर आ जाएगा डब्ल्यू ए सी सी। लास्ट हमारा टॉपिक का उद्देश्य ये है, ये निकालना, weighted average cost of capital, इसको क्या बोलते हैं प्यार से? गलत, केओ, केओ, डब्ल्यू ए सी सी भी बोलते हैं। केओ मतलब overall cost of capital, overall cost of capital. बिल्कुल सिंपल चैप्टर है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्योंकि अब इंट्रोड्यूस हो चुका तो इधर से एमसीक्यूज आ सकता है हंड्रेड परसेंट और इससे आएगा डिस्क्रिप्टिव, पर इसके लिए ये तो सीखना ही पड़ेगा। तो पहले स्टार्ट क्या करें, कॉस्ट ऑफ डेट, कॉस्ट पहला दो पार्ट में डेट को बाहर, डेट मतलब डिबेंचर मान लो, एक हो गया इरिडीमेबल और एक होता है रिडीमेबल। मैं बात करूं इरिडीमेबल डेट, K D is I one minus tax divided by net proceeds into hundred. I का मतलब इंटरेस्ट अमाउंट, टी का मतलब टैक्स रेट और एनपी का मतलब नेट प्रोसीड्स और हंड्रेड का कोई तो पर एग्जाम्पल, बैंक लोन एक लाख रुपए। मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा बैंक बैंक मुझे एक लाख रुपए चाहिए। बैंक ने कहा ठीक है जी, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको लगेगा थर्टीन परसेंट पर एनम, मतलब एक लाख का थर्टीन परसेंट पर एनम कितना होता है, तेरह हजार। बट बोले एक दिक्कत है, प्रोसेसिंग फीस लगेगी। अब बैंक जाते हो ना, कोई भी लोन है प्रोसेसिंग फीस लगती है। चलो प्रोसेसिंग फीस, और ये लगेगा बोले सात हजार रुपये। सवाल ये है कि बैंक से मुझे मिलेगा कितना? एक लाख मिलेगा, एक लाख रुपए मिलेगा और हम सात हजार रुपये देंगे कि नाइन्टी थ्री मिलेगा कि प्रोसेसिंग फीस कट के मिलेगा? बाद में लगेगा प्रोसेसिंग फीस या अप फ्रंट लग तब लगेगा?
नहीं नहीं मतलब जब
हाँ
तो हम पहले से उसमें
सवाल है कि मुझे मिलेगा कितना और सात हजार वो लेगा कि नहीं लेगा? हाँ मतलब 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 मैं बस ये कहना चाहता हूँ, net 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 कितना? 93। सीधी सी बात बोलो ना यार, ठीक है। आपने कभी ट्रेड डिस्काउंट सुना है? दो डिस्काउंट होते हैं, कैश डिस्काउंट और ट्रेड डिस्काउंट। बचपन में छोटे छोटे बच्चे थे, मैडम पढ़ाती थी। ये कैलकुलेटर लेने गया था मैं शॉपिंग मॉल, इस पे लिखा था एम आर पी दो सौ रुपये, डिस्काउंट फिफ्टी परसेंट। मैं गया मॉल और मैंने कहा ये, और कार्ड वार्ड नहीं, कैश दे रहा था। सौ सौ के दो नोट निकाला, मैंने कहा ये दो सौ, मैंने डिस्काउंट। फिर वो मुझे बोलता सौ, तो ये कौन सा डिस्काउंट है? ट्रेड। हम ट्रेड डिस्काउंट में डिस्काउंट हम उड़ा देते हैं, हम सीधा क्या, कोई पूछे कैलकुलेटर कितने का पड़ा? सौ। तो बस वही मैं कह रहा हूँ कि नेट नेट नेट, भले ही आप बोल रहे हो होता है कि सात हजार रुपये प्रोसेसिंग फीस हमने दिया, ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है कि कट के मिलता है इंश्योरेंस वगैरह का। सवाल है कि नेट मेरे जेब में कितना आया? Ninety three, ninety three. कोई भी बोलेगा यार इंटरेस्ट, इंटरेस्ट लगेगा मुझे, इंटरेस्ट कितने पे लगेगा? इंटरेस्ट एक लाख पे लगेगा, जबकि नाइन्टी थ्री ही मिल रहा है।
तो प्रोसेस तो एक लाख है ना।
लोन अप्लाई तो एक लाख।
अरे यार, इंटरेस्ट एक लाख पे लगेगा कि नहीं?
एक लाख पे ही लगेगा।
एक लाख पे लगेगा, है ना? मैं कैसे भी देखूं उससे कोई फर्क आपको नहीं पड़ना चाहिए। एक लाख पे लगेगा, सात हजार रुपए वो तो खर्च है भाई। तो अगर कोई बोलेगा कि इंटरेस्ट कितना रुपया लग रहा है, बताओ, तेरह हजार। अच्छा तो तेरह हजार आया आपके, तेरह हजार लग रहा है, तो यार आपको मिला कितना? कोई बोलेगा ना कि मिला कितना, मिला कितना एक्चुअल में? नाइन्टी थ्री तो मिला है। It means अगर मैं किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाने जा रहा हूं तो कितना लगा पाऊंगा? नाइन्टी थ्री। यार मैं अगर किसी प्रोजेक्ट तो एक लाख थोड़ी लगा पाऊंगा, मेरा तो सात हजार खर्चा हो गया। तो नाइन्टी थ्री थाउजेंड मुझे मिला है एक्चुअल में, this is net proceeds. और उस पर मुझे कितना खर्च करना पड़ा? तेरह हजार। इफेक्टिव कॉस्ट निकालना पड़ेगा। इफेक्टिव का मतलब मेरे जेब में कितना आया। टैक्स रेट, और सबसे अच्छा टैक्स रेट कौन सा लगता है? तीस परसेंट। बस एग्जाम में तीस मत कर देना। और हमें निकालना है केडी क्वेश्चन मार्क twenty two point five five eight. सबसे पहले अब आराम से सोचना, अब अभी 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 फॉर्मूला को इग्नोर करो, पहले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। कॉन्सेप्ट ऐसा भाई, क्योंकि मैंने बैंक से लोन लिया है तो मुझे हर साल इंटरेस्ट कितना देना पड़ा? तेरह हजार। तेरह हजार। आपको पता है कि सर सुनो सुनो सुनो, इससे पहले जब आपने बैंक से लोन नहीं लिया था तो कैसे अच्छी खासी लाइफ चल रही थी, प्रॉफिट हो रहा था, और प्रॉफिट कितने का हो रहा था? चार लाख। और क्योंकि तो मैं तो कंपनी हूँ तो मुझे तीस परसेंट टैक्स देना पड़ रहा था, तो चार लाख का तीस परसेंट कितना होता है? एक लाख बीस हजार मेरा टैक्स जा रहा था। अब क्योंकि मैंने बैंक से लोन लिया तो अब जो प्रॉफिट जैसा चल रहा था बिजनेस चल रहा, लेकिन यार एक खर्च और आ गया, कितना? तेरह हजार। तो अब मेरा प्रॉफिट चार लाख का नहीं, चार लाख में से तेरह हजार, थ्री लाख एटी सेवन, और थ्री लाख एटी सेवन पे थर्टी परसेंट टैक्स एक लाख सोलह हजार एक सौ। कॉन्सेप्ट समझ लो अच्छे से। इसका मतलब यार इंटरेस्ट अच्छा है कि बुरा? अच्छा है, क्योंकि इंटरेस्ट की वजह से मालूम है क्या है, मेरा एक्सपेंसेस बढ़ेगा, और एक्सपेंसेस बढ़ेगा तो प्रॉफिट कम दिखेगा, और प्रॉफिट कम दिखेगा तो क्या होगा? टैक्स लगेगा। आपको पता है कि एक बात कि यार हम लोग, अगर मेरा बिजनेस है और मेरा प्रॉफिट होता है, अभी मुझे कार खरीदना तो मैं ये डिसाइड करूँ कि खुद के नाम से लूँ कि बिजनेस के नाम से लूँ? बिजनेस, क्योंकि इंटरेस्ट अच्छा है कि बुरा? अच्छा है भैया, एक्सपेंसेस उस पर टैक्स सेविंग्स होता है, तो टैक्स बच रहा है, कितने का टैक्स बच रहा है? थर्टी। और एक बात बताया थर्टी नाइन हंड्रेड और कैसे निकाला जा सकता है सर? तेरह हजार का तीस परसेंट, तो कितना आ जाएगा? थर्टी नाइन हंड्रेड। तो तेरह हजार में से थर्टी नाइन हंड्रेड माइनस करो, नौ हजार एक सौ। कोई बोलेगा कि कितना पैसा जा रहा है इंटरेस्ट के रूप में? तेरह हजार, पर, पर, पर इफेक्टिव कितना जा रहा है? आप बताओगे क्या? आप बताओ कि सर तेरह हजार जा रहा है पर तीन हजार नौ सौ बच भी तो रहा है, इसको क्या बोला जाता है? टैक्स सेविंग्स। तो नेट मेरे जेब से कितना जा रहा है? नौ हजार एक सौ। नौ हजार एक सौ जा रहा है एक्चुअल में। कितने पे? मतलब जेब में कितना आया? तो नौ हजार एक सौ जा रहा है, कितने, कितना मेरे पास आया? नाइन्टी थ्री परसेंटेज बोलो आप, अब बोलोगे परसेंटेज। नौ हजार एक सौ डिवाइडेड बाय ये है इफेक्ट, इसी को केडी बोल।
नाइन पॉइंट
हालांकि ये सब कहानी सर हम लिखते हैं क्या? नहीं लिखते, हम फॉर्मूले में चले जाते हैं और फॉर्मूला हमको आता है। चलो फॉर्मूला लगाते काम करते, लिखोगे KD is equal to, sir formula लिखना जरूरी है क्या? One minus tax divided by NP, I मतलब तेरह हजार रुपए, वन माइनस टैक्स का रेट कितना है, मतलब सर सीधा सत्तर परसेंट आ जाएगा। यस डेफिनेटली यही आ जाएगा आपका। कितना आया था, नौ हज़ार एक सौ डिवाइडेड बाय नीचे कितना आएगा, ninety three thousand into hundred, percentage बोलो nine point seven eight percent. ठीक है, ओके सर, बात समझ में आई। अब लिखो example, example nine percent debenture of rupees hundred each, और सर डिबेंचर कितने, वन थाउजेंड डिबेंचर, एक हज़ार डिबेंचर्स है, सौ का एक है और नौ परसेंट है, तो मेरे, मुझे नहीं लगता कि इंटरेस्ट में ज़्यादा दिक्कत। ठीक है, nine percent debenture of hundred is thousand debentures, और सर प्रोसेसिंग फीस या फिर इसको फ्लोटेशन कॉस्ट भी बोलते हैं, सर फ्लोटेशन कॉस्ट कहेंगे क्या, सीधा लिख देता issued at rupees one zero two, net कितना आएगा, सौ आएगा एक डिबेंचर पे कि एक सौ दो, एक सौ दो, पर इंटरेस्ट किस पे जाएगा, फेस वैल्यू पे, इतना सबको पता है।
एक सौ दो।
ओके सर, टैक्स रेट चालीस percent, KD question mark, answer चाहिए, आराम से सोचो, आराम से। फाइव पॉइंट टू नाइन एक आंसर। सर ऐसे ऐसे क्वेश्चन करना कि हाँ बड़ा गया अब काम, कैपिटल बजटिंग खत्म, अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन है। हाँ जी, लिखना तो सब में पड़े। फाइव पॉइंट I one minus tax divided by net proceeds. I कितना है? नौ रुपए। वन माइनस टैक्स का रेट कितना है? पॉइंट फोर डिवाइडेड बाई एक सौ दो इंटू हंड्रेड। ये भी सही है, मतलब आपने कैसे किया? कौन सा वाला, ये वाला ठीक है कि आपका वाला? आंसर कितना? हमें करना कैसे है? ऐसे सिंगल लेकर एक ही डिबेंचर पे कर दे, क्योंकि एक का कॉस्ट निकालोगे चाहे सबका कॉस्ट, एक ही आंसर आएगा कि टोटल में लिख करेंगे। मेरा बस इतना क्वेश्चन है कि ये नौ हजार लिखना ज्यादा अच्छा है कि नौ लिखना ज्यादा अच्छा? नौ, क्योंकि आगे वो नंबर ऑफ डिबेंचर्स उड़ा देगा, उड़ा देगा तो आप ढूंढते रह जाओगे, ओहो कहाँ, आप तो क्या करे, कुछ नहीं करना है भाई, सिंगल का लिखो, काम खत्म। Example, fifteen percent debenture of rupees hundred each issued at par, tax rate forty percent, AD question mark, nine कर दिया था क्या? AD is equal to I one minus tax, I कितना है फिफ्टीन, वन माइनस पॉइंट, तो कितना आ गया? ये फिफ्टीन रेट ऑफ इंटरेस्ट है कि इंटरेस्ट का अमाउंट है? Rate of interest.
एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, हाँ, 11% debenture of rupees 1000 each, 1000 का एक डिबेंचर है, इश्यूड एट पार, टैक्स का रेट है 30%, KD question mark, seven point seven, seven point seven. मैंने तो कभी भी इंटरेस्ट अमाउंट बोला नहीं, मैं तो इंटरेस्ट रेट ही बोल रहा हूँ। बच्चे उसमें मैंने नीचे भी कुछ लिखा है तो वो इंटरेस्ट अमाउंट, पर नीचे कुछ नहीं लिख रहा हो तो इंटरेस्ट का रेट। जरा बताओ क्या समझे, पहले पहले बात हो जाए सारी। हाँ, ये कब कर सकते हो? जब इश्यूड एट पार हो, पर अगर इश्यूड एट कुछ और होता तो नहीं कर सकते, फिर तो नीचे वाला फॉर्मूला लिखना पड़ता, पर फिर यहाँ हमको इंटरेस्ट का अमाउंट ही लिखना पड़ता। मतलब सर अगर हम इंटरेस्ट का अमाउंट लिख कर करें तो काम हो जाएगा, फिर तो कोई जरूरत नहीं है। पर फिर भी अगर इश्यूड एट पार दिया तो ऐसा शॉर्टकट लगा सकते हो। कौन सा याद करोगे? वो वाला चल जाएगा कि फिर ऐसे भी सीखना है आपको? एक ही बात है सर, कोई भी कर सकते हो। ये वाला क्या हर जगह चल सकता है? नहीं। पर क्या वो वाला जो करवाया था वो हर जगह चल सकता है? ठीक है, तो मैं तो एक हजार, भाई मैंने 11 रेट लिया हूँ तो इसमें सोचने वाली मैं रेट ही ले रहा हूँ, मैं 110 लिखा ही नहीं है, आपने 110 लिखा होगा। हाँ, मैं, मैं उतना सोच ही नहीं रहा हूँ, मैं रेट लिख रहा हूँ, दैट्स इट। अब आपकी मर्जी जैसे करना है करो। क्या इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है इस, इस वाले टॉपिक में? आओ देखते हैं। अब आपकी मर्जी, आप चाहो तो पहले वाला तरीका कर लो, रेट लिख कर कर लो, चाहे तो ऐसे।
Rate of interest 13%, tax का रेट है 40%, केडी क्वेश्चन मार्क। अब ढूंढोगे इश्यू प्राइस कहाँ दिया भाई या कितने पे निकालना है, कुछ मत सोचना। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर फेस वैल्यू 100 एज्यूम कर लेगी कि कर लो भाई, अगर ऐसे करना हो तो क्यों टाइम पास कर रहे हो। ओके सर, केडी निकल गया, केडी कितना आ गया 7.8। ओके सर, इसका मतलब है अगर इश्यूड एट पार है तो सीधा आई वन माइनस टैक्स करके काम हो जाए। ये कौन सा था? इरिडीमेबल। अब लिखोगे रिडीमेबल। क्या डिबेंचर डिस्काउंट पर इश्यू हो सकते हैं? पक्का? हाँ हाँ, अभी थोड़ी देर बाद ऑनलाइन मुझे ऐसे बात करना ठीक नहीं लगता, एक बार ये होगा ना बस उसके बाद तो लिखोगे redeemable debenture, KD is to I one minus tax plus RB minus divide N RB plus two into hundred. Example <laughs> समझा रहा हूँ, समझा, समझा रहा हूँ, पहले लिख लो, एग्जाम्पल समझ रहे हैं। 12% debenture of rupees each issued at.
ten percent discount. इस it means company कह रही है भैया सौ रुपए का डिबेंचर है, नब्बे में ले जाइए, ठीक है, and redeemable after five years at rupees एक सौ दस। कंपनी क्या बोल रही है? डिबेंचर है नब्बे में ले जाओ, जब पैसे वापस करने आओगे ना तो मालूम हमको एक सौ दस देंगे। क्या डिबेंचर होल्डर को लालच दिया जा रहा है? जो ब्याज मिलना है वो मिलेगा, साथ में एक्स्ट्रा भी मिलेगा। कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है? मतलब टोटल में बोलो ना, एक्स्ट्रा कितना मिल रहा है, अमाउंट में, अमाउंट आपने दिया कितना था? आप हो डिबेंचर होल्डर, आपने दिया कितना था? नब्बे, और मैं आपको कितना दे रहा हूँ? तो एक्स्ट्रा कितना दे रहा हूँ? बीस रुपये एक्स्ट्रा दे रहा हूँ ना भाई, बीस रुपए जो ब्याज मिल रहा है, बीस रुपए एक्स्ट्रा भी तो दे रहा हूँ मैं आपको। ठीक है सर, क्या डिबेंचर होल्डर लालच में पड़ जाएँगे? हाँ, वो लालच की वजह, रिडीमेबल आफ्टर फाइव ईयर। और सर टैक्स रेट, और टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, और आपको क्या निकालना है? केडी। आरवी का मतलब रिडीमेबल वैल्यू, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट फोर परसेंट एक आंसर आया। अब समझो बात को। अच्छा, समझाने से पहले कर रहे हो, आओ कर लो, चलो कर ही लो पहले, फिर मैं बात करूँगा, फिर समझाऊँगा। पहली बार क्लास में ऐसा हो रहा है, पहले क्वेश्चन बच्चे बना रहे हैं और फिर मैं समझाने वाला। <laughs> यकीन माना मैं पूछूँगा जरूर कि डिवाइडेड बाय टू क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आप अपने हिसाब से कर रहे हो, ठीक है, पूछूँगा। हाँ रुक गया ना। हाँ, अब, अब, अब मेरी बात समझो। सौ रुपए का बारह परसेंट कितना होता है? बारह। बारह रुपए तो हर साल जाएगा ही जाएगा, और एक्स्ट्रा कितना जा रहा है? आया कितना था मेरे पास? नब्बे रुपए, और जा कितना रहा है? एक सौ दस, तो एक्स्ट्रा कितना जा रहा है? बीस रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है। पर ये एक्स्ट्रा हर साल जा रहा है कि पूरे पांच साल मिलाकर? पांच साल मिलाकर, तो ऑन एन एवरेज हर साल का निकाल सकते हो।
पांच साल मिलाकर जा रहा है बीस, तो हर साल का चार। ये चार कैसे निकला? ऐसे नहीं निकला, एक सौ दस माइनस नब्बे डिवाइडेड बाय फाइव, ऐसे निकला ये वाला पार्ट। हाँ बात वही है, फॉर्मूला लिखना। तो सर बारह रुपए ये और ये कितना आया था? चार। तो टोटल मिलाकर कॉस्ट कितना हो रहा है? सोलह। टैक्स वैक्स का देख लेंगे, सोलह रुपए। सोलह रुपए क्या हर साल का आया? हाँ हमने तो एवरेज मारा है ना यार, हर साल का। अब डिवाइडेड बाय ये एवरेज क्यों किया ये मैं बात पूछूंगा, ठीक है। पहले पहले लिखे प्रॉपर वन, पहले ऊपर वाला पार्ट खत्म करें क्या। के डी ए सी, आई का मतलब हो गया इंटरेस्ट बारह, वन माइनस पॉइंट थ्री, ठीक है, प्लस रिडीमेबल वैल्यू कितना है सर? एक सौ दस देना पड़ेगा जबकि कंपनी के पास नब्बे रुपए आया, तो ये पांच साल का मिलाकर है, तो divided by number of years कितना जाएगा? पांच। और फिर हमने opening plus closing divided by two, opening मतलब आज का वैल्यू नब्बे, बाद का वैल्यू। ये शब्द पहले भी कहीं आए थे कि opening plus closing divided by two, ठीक ठीक है। पहला शब्द यह है कि एवरेज क्यों किया, तो मैं बहुत ज़्यादा मैथ्स में नहीं जाने वाला हूँ, पर फिर भी आज डिबेंचर कितने में इश्यू नब्बे, और इस डिबेंचर पे बाद में कितना मिलेगा? एक सौ दस, ठीक है। कितने साल बाद? एक दो तीन चार पाँच। हर साल इंटरेस्ट का कितना मिल रहा है? बारह। जैसे जैसे टाइम बीता, टाइम मैंने डिबेंचर खरीद के रखा, कितना पैसा दे चुका हूँ? नब्बे। धीरे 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 यहाँ एक साल हुआ, मेरे पास जो डिबेंचर है क्या उसका प्राइस बढ़ जाएगा? नब्बे रुपए कीमत है, मैंने नब्बे में खरीदा था, एक साल हुआ, आप आए प्लीज मुझे नब्बे रुपए में दे दो ना, क्या मैं दे दूंगा? उससे ज्यादा लूंगा कि उससे कम? वजह वो तो बारह मुझको मिल गए। हाँ हाँ, अब आप इंटरेस्ट को एक मिनट के लिए छोड़ दीजिए। धीरे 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 कितने साल, चार साल हो चुके, मेरी खुशी का ठिकाना नहीं। क्यों खुशी खुशी का ठिकाना? ब्याज जो मिल रहा है मिल रहा है, पर ये तो एक सौ दस मिल रहा है ना यार। अब थोड़ा सोचो ना, एक साल हुआ, thank God कितना बढ़ गया। आप खुद सोचो ये बढ़ रहा है, ये वैल्यू बढ़ रही है धीरे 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 धीरे, जैसे जैसे पास जाते जाओगे खुशी अब बढ़ते जाएगी बढ़ते जाएगी, खुशी खत्म कब हो जाएगी? यहाँ इट मीन्स एक साल हुआ तो क्या आप ज्यादा पैसे चार्ज करोगे? हाँ भाई, मुझे पांच साल का कीमत मिलना चाहिए। जैसे दो साल हुआ तो और कीमत बढ़ेगी। बता सकते हो वैल्यू कितने कितने से बढ़ेगी? रुपया निकाल सकते हो चार चार रुपए से। इट मीन्स यहां जो बारह कमा रहा हूं, मैं कहूंगा यार उसके लिए मैं नाइन्टी फोर सेक्रीफाइस कर रहा हूं। और फिर यहाँ कितना जाएगा और चार बढ़ जाएगा, कितना जाएगा नाइन्टी एट। और इन सब का एवरेज करोगे तो यही है शॉर्टकट उसका। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स पढ़ा था, पार्टनरशिप था किसी बचपन में आपके? हाँ बचपन में ही। तो पार्टनरशिप में लिखा रहता था interest at the end of every beginning of month, middle of month. तो आप सारे मंथ को डिवाइडेड बाय बारह करते थे। ये भी एक एवरेज का तरीका था। एक था opening plus closing divided by two, तो किसी का सिक्स पॉइंट फाइव आया था, किसी का सिक्स आया था, किसी का फाइव पॉइंट फाइव भी आया था, सेवन पॉइंट फाइव क्वार्टरली वाला था। उस समय पूछा था टीचर से? हाँ तो फिर तो हाँ गुड। <laughs> खैर मैं उस बात पे, हम इस बात पे अब बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करेंगे, टाइम कम है हमारे पास। सिंपल सी बात है, वही कॉन्सेप्ट है जो कैपिटल बजटिंग में एक कॉन्सेप्ट आया था I R A R R वाला, ए आर आर, उसमें भी हम क्या करते थे, average opening plus closing divided by two. यहाँ भी हम एवरेज कर रहे हैं। लॉजिक मैंने ये दे दिया है, पर इसको कैलकुलेशन में बैठा लूंगा तो ऑटोमेटिक डिवाइडेड बाय फाइव करूंगा तो आंसर आ जाएगा, इतना ही आएगा जो ये आ रहा है। ठीक है, ओके सर। आंसर कितना आ रहा था भाई इसका? Twelve point four percent. Okay sir, ठीक है। तो दो चीजें हैं सर, ये पता कैसे लगेगा कि ये रिडीमेबल है? लिखा रहेगा तो ठीक है सर। तो अभी ऐसा है कि कोशिश करते हैं कि मैं आपसे गलत आंसर निकलवाऊं, देखते हैं अगला एग्जाम। अच्छा, और एक चीज किसी बच्चे ने पूछा था, मैं आपसे पूछ लेता हूँ, सीए फाइनल वाले ने, वो भूल चुके थे कॉस्ट ऑफ कैपिटल पर, वहां रियलाइज्ड वाईटीएम करके बॉन्ड्स पढ़ने पढ़ेंगे आप जब फा-, बड़े हो जाओगे तो बॉन्ड्स। तो उनका कहना सर ये इस पे तो टैक्स सेविंग्स है, समझ में आता है, पर सर कंपनी का ये भी तो लॉस है ना यार, बीस रुपए, उस पे टैक्स सेविंग्स क्यों नहीं होगा? आप खुद सोचो ना, कंपनी के पास आया कितना नाइन्टी, देना कितना पड़ा एक सौ बीस, तो सर ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं, लॉस है ना यार कंपनी का, तो उस पर टैक्स सेविंग्स क्यों नहीं होगा?
लॉस तो है, ये भी एक्सपेंसेस है, वो भी एक्सपेंसेस है, बीस रुपया। इस पे आप टैक्स सेविंग्स ले रहे हो, उस पर टैक्स सेविंग्स नहीं ले रहे हैं, क्यों? कभी सिक्योरिटी प्रीमियम नाम सुना है? दस रुपए का शेयर बारह रुपए में इश्यू किया, तो दो रुपए क्या चीज है? प्रीमियम। दो रुपए प्रीमियम हुआ ना यार। प्रीमियम को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में एक्सपेंसेस तरफ लिखते हैं कि इनकम तरफ? क्या बात कर रहे हो? इनकम है ना आपकी, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कमाई है कि नहीं, तो उसको इनकम है तो इनकम साइड लिखोगे कि एक्सपेंसेस साइड? वैसे मैं अकाउंटिंग का टीचर नहीं हूँ, ऐसे ही पूछ लिया, मुझे उतना आप जो भी बोलते मैं हाँ ही बोलता क्योंकि मुझे उतना समझता नहीं है। Security premium profit and loss account income में लिखते कि एक्सपेंसेस? कंपनी के लिए इनकम है कि एक्सपेंस? कंपनी के लिए यार, कंपनी के लिए। अच्छा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं लिखते क्या? उस पर इनकम टैक्स लगता है कि नहीं, बस इतना बता दो।
नहीं लग
इन सिक्योरिटी प्रीमियम पर कि इनकम टैक्स वाला आ गया, आपकी कमाई हुई, कमाई हुई, कमाई, दस का शेयर बारह में इश्यू किया, फिर मैं भूल जाता हूँ ना तो बाकी बच्चों। आप सुनो मेरी बात, सिक्योरिटी प्रीमियम कभी भी इनकम में नहीं आता, उस पर इनकम टैक्स नहीं लगता, ठीक है, बात सही है। पर सिक्योरिटी प्रीमियम का कुछ यूज है। कभी प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन नाम सुना है? तो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन को राइट ऑफ करने में क्या सिक्योरिटी प्रीमियम काम आ जाता है? हाँ, तो ये प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन ही तो है। जब उस पर आपको टैक्स नहीं लगता तो इस पे आप टैक्स सेविंग्स कैसे कर लोगे यार? तो इसको, इसको लॉस को कैसे एडजस्ट करते हो आप? सिक्योरिटी प्रीमियम को यूज करते हो, दोनों खत्म हो गए। ये ना तो एक्सपेंसेस में डालेंगे ना तो वो इनकम में डालते हैं। कॉन्सेप्चुअल वही है, पर लेकिन बेकार की बात है, हमारे कोर्स का हिस्सा नहीं है, पर बच्चों ने पूछ लिया था इसलिए। ठीक है सर, अब हम क्या करने वाले थे, मैं आपसे गलती करवाने वाला था। आ जाओ तो फिर लिखोगे एग्जाम्पल, बिल्कुल सावधानी से करना क्वेश्चन। ओके सर, हम तैयार हैं, जितना भी है सब कुछ मैं अपनी जान लगा दूंगा इस एग्जाम्पल में। Example fourteen percent debenture of rupees thousand each, ठीक है, issued at.
Ten percent premium, it means मैं आपसे कितना पैसा मांग रहा हूँ? ग्यारह सौ। And redeemable after ten years, tax rate forty percent, KD question mark. Redeemable कितने में ये नहीं लिखा है, क्या मानोगे? पार। एक बात और सुनो, मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ, प्लीज़ मुझे चाहिए पैसे, मैं कंपनी हूँ, प्लीज़ मुझे पैसे दो ना। कितना मांग रहा हूँ? ग्यारह सौ। वापस कितना करूँगा? तैयार हो जाओगे? प्लीज़ मुझे ग्यारह सौ दो और पाँच साल बाद मैं आपको एक हज़ार वापस करूँगा। सर ऐसा तो हम दोस्तों के लिए भी तैयार नहीं हुए, क्या बात कर रहे हैं आप? <laughs> निकालो। कितना? Thirty six point eight. काश मुझे पता होता एग्जाम्पल। अच्छा गलत किया है। हाँ जी, क्यों आ रहा है? मैं आग बंद करके बता सकता हूँ, गलती ये हो सकती, एक 99% बच्चे गलती क्या कर सकते, वो 14 लिख देते जबकि वो 140 होना चाहिए। एक हजार का 14% होता है 140, सेवन पॉइंट जीरो। सर जैसे ही मैंने 1000 लिखा ना वैसे ही मुझे समझ में आ गया कि आप 14 लिखने वाले हो। ठीक है, एक गलती तो जीरो फोर में दो लोगों का। ठीक।
ऐसा एक्चुअल में एग्जाम में होता कि हम यहाँ फोर्टीन लिख देते। अच्छा कितना आ रहा है भाई? एक हज़ार का फोर्टीन परसेंट कितना होता है? एक सौ चालीस प्लस रिडीमेबल वैल्यू कितना है? वन थाउजेंड माइनस ग्यारह सौ डिवाइडेड बाई कितना साल? दस। और एक हज़ार प्लस ग्यारह सौ divided by two into hundred, answer आ जाएगा।
Zero five.
Final answer seven point zero. क्या इसको सीधा कैलकुलेटर में कर सकते हो ना सर? यहाँ वन माइनस टैक्स भी तो होगा, सॉरी पॉइंट। क्या मेरा क्वेश्चन ये है, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, क्या बिना पेन चलाए आंसर आ सकता था? इसको मुझे एक ही स्टेप में नहीं करना, यहीं से सॉल्व करना। तो जरा बताओ सीधा कैलकुलेटर में कैसे होगा? दिस, इसको कहाँ डालेंगे? एम प्लस, फिर करके बताओ। लिखना नहीं, पेन नहीं चलाना, बिना पेन चलाए आंसर। हाँ ये देख के कर लो, और माइंड से भी कैलकुलेशन नहीं कर सकते है ना। पता लगा एक सौ चालीस इंटू पॉइंट सिक्स मन से ले लिया, नहीं कर सकते ना भाई, नहीं कर सकते।
नहीं इसमें निकाल के बता।
हाँ निकाल के बताओ, एक हज़ार प्लस ग्यारह सौ divided by two M plus में डाल दिया, ठीक। आगे बोलो। हाँ one forty into point six कर दिया, ठीक। मतलब ये मन से कैलकुलेशन कर लिया ना।
दिख रहा है।
अच्छा यहाँ कुछ और होता तो जबरदस्त वाला।
फिर अच्छा।
हाँ मेरा, मेरा बस कहना है कि मुझे अपने हिसाब से कैलकुलेशन नहीं करना, मुझे पता होता तो मैं पूछता क्यों है यार। मेरा बस ये है क्या बिना कैलकुलेटर के हो, बिना लिखे हो सकता है, हो सकता है मैं बताऊंगा, पर उसको आप हल्के में ले लोगे। दो कैलकुलेटर लेके चले जाओ, ठीक है, दोनों सॉल्व करो, खत्म।
लिख लेंगे भाई।
चलो चलो आगे करते,
वायरस नहीं है।
ठीक है। तो ये था हमारा, अ, कॉस्ट ऑफ डेट। मुझे इस पे ज़्यादा एग्जांपल्स नहीं करवाना क्योंकि कुछ विशेष ऐसा है नहीं। तो कॉस्ट ऑफ डिबेंचर दो तरीके, दो है, एक होता है रिडीमेबल और एक होता है इरिडीमेबल। छोटा वाला फॉर्मूला और बड़ा वाला फॉर्मूला मैं नाम दूंगा। पिछला वाला जो था जिसमें इतना ही पार्ट था, छोटा फॉर्मूला। छोटा फॉर्मूला कब लगेगा? इरिडीमेबल हो। रिडीमेबल में बड़ा फॉर्मूला। और फॉर्मूला ऐसा याद करने वाली बात नहीं है, सब ऑटोमेटिक हो जाए। देखोगे second, cost of preference shares.
इसमें भी दो टाइप हो सकता है, एक कौन सा हो सकता है इरिडीमेबल, और इसको क्या बोलते हैं, के पी। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को क्या दिया जाता है हर साल? डिविडेंड। हालांकि इसका नाम प्रेफरेंस डिविडेंड बोलते हैं। क्या डिविडेंड एक्सपेंसेस है? क्या पी एन एल अकाउंट में एक्सपेंसेस में दिखा सकते हैं डिविडेंड? देखो जी, मेरा टैक्स वाले से बोलेंगे देखो हमने तो डिविडेंड दिया है, हमारा तो बहुत खर्चा हो गया, तो इस पे कभी भी टैक्स सेविंग्स होगा क्या? नहीं होगा। लिवरेज नहीं चल रहा है, ठीक है, इसका लॉजिक है, वो अलग बात है। PD divided by NP into hundred. तो सिर्फ मैं तो जानबूझ के लिखा कि ये याद रहेगा कि इस पे टैक्स सेविंग्स नहीं,
पता था, मैं सच में सोच वहाँ वन माइनस टी लिखे।
इस पे टैक्स सेविंग्स नहीं होता है। ये मैंने जानबूझ के ऐसा लिखा ताकि आपको याद रहे कि आपको टैक्स सेविंग्स नहीं लेना। तो मैंने कहा काटो तो पूरा काट दिया, फिर से लिख। अरे भाई। समझ रहा हूं मैं, दो घंटे ज्यादा होते हैं। आगे लिखोगे ready ready sir KP is equal to बड़ा वाला formula PD plus RV minus NP divided by N, और यहाँ जाएगा sir RV plus NP divided by two, two hundred. फॉर्मूले में कुछ विशेष बात है नहीं इस, इस पे कोई एग्जाम्पल भी नहीं करवा रहा हूँ। अब क्वेश्चन के साथ में बनाएंगे। तो दो चीजें पढ़ा दिया, क्या क्या पढ़ा हमने? कॉस्ट ऑफ डेट, अब लिखोगे कॉस्ट ऑफ इक्विटी। क्या स्पीड से चल रहा हमारा कॉस्ट।
मतलब इक्विटी शेयर होल्डर को क्या दिया जाता है? डिविडेंड। आप शेयर होल्डर हो, आप मुझसे कितना चाह रहे हो ये मुझे निकालना। इसको निकालने के तीन तरीके। ओके, फर्स्ट एक है जिसका नाम है कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। कभी नाम सुना है? इसको प्यार से बोला जाता है सीएपीएम। दूसरा मॉडल है जिसको बोलते हैं dividend growth, dividend growth. Sir ये हमको और भी कहीं पढ़ना एक डिविडेंड चैप्टर है, वहाँ इसका नाम हो जाएगा Gordon's model. Third, earning price model, earning price model. Price earning ratio का भी नाम सुना है? Price earning ratio, PE ratio कभी नाम सुना है क्या? पीवी रेशियो नहीं है, PE ratio, price earning ratio. EPS earning per share.
Earning per share होता है वो।
चलो कोई बात वो मैं बता दूंगा प्राइस अर्निंग रेशियो क्या होता है। सबसे पहला आज ये डिस्कस करूंगा, उसके बाद क्लास ओवर करूंगा। लिखोगे कैपिटल एसेट प्राइसिंग। पहला सीएपीएम, बिल्कुल अच्छा मॉडल है भाई सीएपी, और इसमें केई निकालने का फॉर्मूला है RF plus beta RM minus RF. लिख लो, लिख लो, बता रहा हूँ। आरएफ को प्यार से क्या बोलते हैं? सर नहीं पता। हाँ, रिस्क फ्री रेट।
Risk free rate, beta. B का मतलब अब बीटा को प्यार से बोलते हैं सेंसिटिविटी इंडेक्स। और सर आरएम का मतलब मार्केट रेट ऑफ रिटर्न। और वैसे आरएम माइनस आरएफ का भी एक नाम है, बोलते हैं market risk, market risk premium. इस फॉर्मूले को समझाऊँगा बस। आ, इस फॉर्मूले को समझ, सी सी ए फाइनल का है, सीधी सी बात। और सी ए फाइनल में सर सी इस फॉर्मूले के लिए कितनी क्लासेस जाती है, तो करीब करीब तीन तीन घंटे, तीन चार क्लासेस, बारह घंटे में हम यही फॉर्मूला समझते हैं। सीरियसली बता रहा हूँ आपको, मैं दस मिनट में समझाने की कोशिश करूँगा। जब फाइनल में जाओगे तो बहुत डिटेल में। ठीक है सर। ये कौन है? राम। बिल्कुल ध्यान से समझना भाई, क्योंकि इससे hundred percent multiple choice question एक आएगा ही आएगा। ये क्या है? बैंक। यही तो रिवीजन नहीं करते हो ना। <laughs> हाँ देखा, इतनी गहराई से तो मैंने भी नहीं सोचा। प्लीज कोई बताएगा नहीं क्या है, ठीक? घर नहीं है ये, मार्केट जिसमें बहुत सारी कंपनी है। ठीक है सर। और राम के पास कितना है? एक लाख रुपए, बहुत खुश है। और बैंक में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? छः परसेंट। अब राम क्या कर रहा है सुनोगे ध्यान। राम जा रहा है पैसे जमा करने, कहाँ? बैंक। चला धीरे धीरे धीरे, आवाज आई। आवाज कहाँ से आ रही है? इधर से आ रही मार्केट से।
राम कहाँ जा रहे हो? मेरा मैं मुझे बोलने दो ना। राम बोल रहा मैं बैंक जा रहा हूँ पैसे जमा करने। बोलते हमारे यहाँ आओ, हम देते हैं छह परसेंट। मार्केट कह रहा कि हम देते हैं छह परसेंट। मैं हमने राम बोलता मार्केट पागल हो आप, कितना फ्लक्चुएट हो सकता है और इधर कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं, फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहा वो। बोले नहीं जानता। आगे बढ़ा, फिर आजा, सुनो राम आठ परसेंट। नहीं लालच बुरी बोला। फिर आगे बढ़ा, बोले दस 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 दस। राम बोलता दस मिल रहा है क्या, चलो चलते हैं। कितने की आवाज आ रही थी? दस की आवाज आई। ये कौन आवाज दे रहा था? मार्केट का नाम बोल दूं आर एम। और ये इसमें रिस्क है कि नहीं? इसका नाम क्या बोलता हूँ? आर एफ, रिस्क फ्री। और चला राम, और चला और चला चला, किधर जा रहा है? मार्केट। और जैसे ही मार्केट जा रहा है उसका एक दोस्त मिला, बोलता राम कहाँ जा रहे हो? बोले मैं मार्केट जा रहा हूँ पैसा लगाने। भाई बोलते रिस्क है। तो बोले एक्स्ट्रा भी तो मिल रहा है ना। एक्स्ट्रा कितना मिल रहा है? वाह, कैसे निकाला? हाँ एक ही बार। <laughs> दस माइनस छः, फॉर्मूला बोलो, R M minus R F. Simple तो है यार। R M minus R F कितना आ गया? चार। इसको मैंने बोला था मार्केट रिस्क प्रीमियम। विश्वास नहीं होगा, बारह घंटे की चीज मैं दस मिनट में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपके लिए जितना है बस उतना ही काफी है, ठीक है। ओके, राम ने कहा हटो यहाँ से, मैं जा रहा हूँ यहाँ। अब यहाँ पहुंचा, बोले कौन आवाज लगा रहा था भाई? ये कंपनी ये है सर, इसका नाम क्या है? अडानी है। अडानी नहीं, अडानी नहीं, और अच्छा सा नाम सत्यम नाम सुना?
हाँ।
सत्यम सब पुराने जमाने की बात है कि हाँ सत्यम बोले मैं आवाज लगा रही थी मैं, ओह बोले सत्यम सुनो आप में तो जबरदस्त दिक्कत है, मैं तो सोचा था रिलायंस वगैरह आवाज लगा रही है। सत्यम मैंने कहा आप में दिक्कत है, और दिक्कत सुनो क्या है। मार्केट का मतलब होता है एक्चुअल में निफ्टी या सेंसेक्स, और निफ्टी सेंसेक्स आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में नहीं है, पता है, पर फिर मार्केट समझ लीजिए। हाँ उसको समझाने जाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, सब फाइनल में। अब सुनो किसकी बात हो रही थी, कौन आवाज दिया था? मार्केट नहीं, यहाँ जाके पता लगा सत्यम आवाज लगा रही। बोले सत्यम आपके साथ दिक्कत क्या है, मार्केट दस परसेंट से डाउन होता ना, आप बीस परसेंट से गिरते हो। पास्ट का मार्केट गिरता, निफ्टी गिरता तो आप तो पता नहीं क्या हो जाता, आप बुरे से गिरते हो। और मार्केट बढ़ता है ना दस से, आप बीस से बढ़ते हो। It means सत्यम बड़ा ज्यादा फ्लक्चुएशन है, बहुत ज्यादा रिस्क है आपके यहाँ। मार्केट कितने से फ्लक्चुएट हो रहा है? दस से। आपकी कंपनी किससे? बीस से। बहुत ज्यादा डेंजर है, मतलब कितना डबल, डबल समझ में आ रहा है ना? अच्छा डबल, डबल को कुछ नाम दो, बीटा, इसी को बीटा बोलते हैं। सेंसिटिविटी इंडेक्स, किसी का बीटा है पॉइंट फाइव, इसका मतलब बोलो।
मतलब दस परसेंट से फ्लक्चुएशन तो ये कितने से? पाँच से। कौन सी कंपनी में ज्यादा फ्लक्चुएशन है? फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन इसमें। बोले यार आप में तो दिक्कत है भाई, दिक्कत है, नहीं पैसे नहीं लगा सकता। बोले सुनो ना, क्या कितना मिल रहा था? बोले चार एक्स्ट्रा मिल रहा था। बोले यहाँ डबल है ना, तो डबल ले लो भाई रिस्क प्रीमियम का। बोलो कितना चाहिए इसको? सत्यम कितना देगा तो ये तैयार हो जाए। वो कितना एक्स्ट्रा रिस्क प्रीमियम का कितना मांग रहा था? चार। तो यहाँ डबल है तो कितना चाहिए? डबल आठ। तो बोले मुझे छह तो चाहिए चाहिए, छह तो चाहिए चाहिए और आठ और चाहिए। रिस्क प्रीमियम का डबल है तो डबल चाहिए, तो कितना चाहिए? आठ और चाहिए, और छह तो रिस्क फ्री का मिल ही रहा था, तो कितना परसेंट चाहिए? चौदह परसेंट। मुझे चौदह परसेंट चाहिए चाहिए। ये तो फोर्टीन कैसे निकाला आपने? निकाला कैसे? छह प्लस दस माइनस दस माइनस छह और मल्टीप्लाई किससे किया? दो से। तो फॉर्मूला क्या बन गया? R F plus R M minus R F. Beta किधर भी चिपका दो, इधर चिपका दो, इधर चिपका दो, क्या फर्क पड़ा सर? ये क्या निकला? राम को कितना चाहिए, तो राम के लिए क्या है? रिटर्न। तो कंपनी के लिए क्या है? कॉस्ट। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? कॉस्ट ऑफ इक्विटी, के। इसी को के ई बोलते हैं। फॉर्मूला सर कैसे याद होगा? वो धीरे धीरे क्वेश्चन हो जाएगा ना, क्वेश्चन में ये याद हो जाएगा। क्वेश्चन आप चिंता मत करो कि इसको मैं कैसे याद करवा दूंगा। बाकी ये एक फॉर्मूला है। सर ये बारह घंटे में क्या पढ़ाते हो? <laughs> हाँ, बीटा क्या है, बीटा का कैलकुलेशन क्या होता है? आपके लिए तो बिल्कुल बीटा ऐसा हो गया कुछ है ही नहीं है सर, ये तो ये दिया रहेगा। हालांकि बीटा के पीछे बहुत खेल है एक्चुअल में। एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं तो उससे फायदा क्या हो जाएगा कि ये याद रहेगा। देखो कि एग्जाम्पल आर एफ लिखूं तो चल जाएगा, आर एफ छः परसेंट वही वाला लिख लेते। बीटा कितना लिया था? दो, और मार्केट रिस्क प्रीमियम ये कितना आ गया? दस। और आपको क्या निकालना है? ये निकालना है।
Is equal formula लिख कर कर लो चाहो तो। छः प्लस दस इंटू टू, छब्बीस परसेंट। तो सर पिछली बैच में क्या किया था बच्चों ने, इसको आर एम मान लिया था, ये आर एम नहीं है, ये तो मार्केट रिस्क प्रीमियम है, मतलब आर एम माइनस। हाँ सर ये जानबूझ के किया ना, हाँ जब मैंने ये बोला थोड़ा स्लो हो गया था। आंसर आएगा छब्बीस परसेंट। इट मीन्स ICAI ऐसा भी खेलता है कि मार्केट लिखता है तो जल्दी से बच्चे आर एम लिख लेते हैं, जबकि वो डिफरेंस दिया हुआ है, डिफरेंस दस। ठीक है, कल मेरे पास यहाँ क्वेश्चंस भी रहेंगे। अगर देखा जाए तो अभी आ, हमने क्या पढ़ा है, सी ए पी एम, कल डिविडेंड ग्रोथ, मतलब कल स्पेसिफिक Cost of Capital खत्म हो जाएगा और कल डब्ल्यू ए सी सी भी स्टार्ट हो जाएगा। बड़ी मुश्किल से दो क्लासेस लगाएँगे और हम Cost of Capital खत्म कर देंगे। टारगेट है दो तीन दो तीन क्लास में बाकी चैप्टर लगेगा, जो टाइम लगेगा वो कि रेशियो और working capital. Working capital last के सात दिन का टारगेट है, सात दिन तीन घंटे की, इक्कीस घंटे का नहीं है वर्किंग कैपिटल, जल्दी हो जाएगा। ठीक है सर, तो आज क्लास ओवर करें? यस, थोड़ा सा जल्दी करें, ठीक है, मैं टाइम से उतना मतलब नहीं, टारगेट से मतलब। अच्छा।